नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। महाराष्ट्र में Maha Vikas Aghadi सरकार लगातार सवालों के घेरे में है। एक तरफ भ्रष्टाचार के आरोप तो दूसरी तरफ Maharashtra Police का रवैया लगातार uddhav thackeray सरकार पर सवाल उठा रहा है। और अब आपको बता दें, BJP के नेता और विधान परिषद विधायक Gopichand Padalkar ने एक वीडियो जारी किया है, जिसमें उन्होंने ये गंभीर आरोप लगाए हैं कि महाराष्ट्र में जो मंत्री हैं Jayant Patil, दरअसल उन्होंने आ, उनकी हत्या की साजिश रची है, यानी गोपीचंद की हत्या की साजिश रची गई है। ये गंभीर आरोप उनकी तरफ से लगाया गया है, जिसमें उन्होंने आ, सांगली के एसपी भी इस पूरी साजिश में शामिल हैं, ये भी गंभीर आरोप लगाया है। Gopichand Padalkar ने जो वीडियो जारी किया है वो दरअसल 7 नवंबर 2021 का है, ये दावा उनकी तरफ से किया गया है। वीडियो अटपड़ी police स्टेशन के करीब का है, जिसमें Gopichand Padalkar ये कह रहे हैं कि मुझ पर हमला करने की कोशिश की गई और एक सुनियोजित हमला था, यानी पहले से ही पूरी तैयारी इस हमले की की गई थी। जो वीडियो जारी किया है उसमें साफ तौर पर यह देखा जा सकता है कि कुछ कार्यकर्ता हैं, कुछ लोग हैं जो सड़क के एक साइड खड़े हुए हैं, हाथों में लाठी डंडे हैं और हाथों में पत्थर भी उनके नजर आ रहे हैं और वो अचानक एक कार पर हमला कर रहे हैं। Gopichand Padalkar ने ये दावा किया है कि ये उनकी कार पर ही 200 से 300 लोगों ने घात लगाकर हमला करने की कोशिश की। अगर कार की स्पीड कम होती तो Gopichand Padalkar जो है उनकी हत्या कर दी जाती, ये दावा उनकी तरफ से किया गया है। आपको बता दें, सांगली जिला बैंक चुनाव के दौरान उनकी कार पर यह हमला हुआ, जिसमें उन्होंने एनसीपी के नेता और प्रमुख Sharad Pawar और उनकी पार्टी को घेरा है, उन पर तमाम गंभीर आरोप लगाए हैं। Gopichand Padalkar की ओर से Jayant Patil का नाम लिया गया है, जो कि जिला संरक्षक मंत्री हैं, और ये आरोप लगाया है कि पूरी तरीके से हत्या की इस साजिश में ये लोग शामिल हैं। पडलकर ने जो आरोप लगाया है उसमें जिला police अधीक्षक दीक्षित कुमार गेदाम, अतिरिक्त police अधीक्षक मनीषा दुबले और जिला संरक्षक मंत्री Jayant Patil को इस हमले की साजिश का जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने कहा है कि मेरे जो अंगरक्षक हैं उनको कार्रवाई के नाम पर निलंबित कर दिया गया था और मुझ पर 307 आरोप लगाए गए थे। तो ये तमाम दावे जो हैं उन्होंने वीडियो में किए हैं। एक मराठी में उन्होंने वीडियो जारी किया है और साथ ही जो उनकी कार पर हमला करने का ये पूरा षड्यंत्र रचा गया और जिस तरीके से उनकी कार पर पत्थर बरसाए गए उसका वीडियो भी उन्होंने जारी किया है। उन्होंने दावा किया है कि जिस कार पर ये लोग पत्थर बरसा रहे हैं वो उनकी कार है।
लगातार इस तरीके की वारदातें महाराष्ट्र में देखने को मिल रही है, जब इस तरीके से police का इस्तेमाल करते हुए ये तमाम वारदातों को अंजाम दिया जा रहा है। और वीडियो में ये साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि police वहां मौजूद है, पुलिसकर्मी मूकदर्शक बनकर खड़े हुए हैं। और यही वजह है कि जो Gopichand Padalkar की ओर से वीडियो जारी किया गया है उसमें ये कहा गया है कि ये सभी साजिशें police सुरक्षा में अंजाम दी गई हैं। साथ ही उनकी तरफ से ये भी कहा गया है कि police ने इस पूरी घटना को रोकने के बजाय फिल्म बनाई है, वो फिल्म बनाने में मशगूल रहे हैं। ये तमाम बड़े आरोप उनकी तरफ से इस वीडियो को जारी करते हुए लगाए गए हैं। लेकिन महाराष्ट्र में सवाल यही है कि आखिर महाराष्ट्र की police, Mumbai police क्या कर रही है, किस तरीके की घटनाएं लगातार देखने को मिल रही है। तमाम बड़ी घटनाएं महाराष्ट्र में दर्ज हो रही हैं, लेकिन जो Mumbai police है, जो Maharashtra Police है, वो पूरी तरीके से मूकदर्शक बनी हुई है। और किस तरीके से uddhav thackeray सरकार अपने बदले की राजनीति के लिए इस तरीके से police का इस्तेमाल कर रही है, ये भी हमने अलग-अलग मामलों में देखा है। फिर चाहे वो महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार के मामले हो, उगाही के मामले हो, या इस तरीके का जो षड्यंत्र ये रचा जा रहा है, जो सुनियोजित हमले की साजिश रची जा रही है, उसमें भी police मूकदर्शक बनकर खड़ी हुई है। तो ऐसे में सवाल उठना लाजमी है। और यही वजह है कि BJP नेता Gopichand Padalkar की ओर से ये कहा गया है कि जो Maharashtra Police के अंगरक्षक हैं उनकी सुरक्षा वो नहीं लेंगे, उनकी सुरक्षा वो खारिज करते हैं। आ, उनकी तरफ से वीडियो में ये कहा गया है कि अगर पहरेदार अगर परभक्षी बन रहे हैं तो आखिर उनकी रक्षा फिर कौन करेगा और क्यों ही करेगा, क्योंकि police जब इस पूरी साजिश और षड्यंत्र में शामिल है तो ऐसे में उन्हें उम्मीद नहीं है कि police कर्मी जो उनकी सुरक्षा में तैनात हैं वो उनकी सुरक्षा करेंगे, क्योंकि उन्हें अब ये लग रहा है कि उनकी हत्या की ये साजिश रची जा रही है और अगर उनकी गाड़ी की स्पीड आ, कम होती तो जाहिर तौर पर उन्हें निशाना बनाया जाता, उनकी हत्या हो सकती थी। ये बेहद गंभीर आरोप उनकी तरफ से लगाए गए हैं। तो ये चौंकाने वाला वीडियो महाराष्ट्र से सामने आया है, लेकिन इससे पहले भी हमने देखा था कि किस तरीके से त्रिपुरा की एक घटना को लेकर जब महाराष्ट्र में अल्पसंख्यकों ने तमाम तरीके का जो विरोध प्रदर्शन है वो जताया था, उस वक्त भी इस तरीके की वीडियो सामने आई थी। और सिर्फ इतना ही नहीं, जब महाराष्ट्र बंद बुलाया गया था लखीमपुर खीरी घटना को लेकर, तब भी हमने देखा था कि किस तरीके से Mumbai police, Maharashtra Police मूकदर्शक बनकर खड़ी हुई थी, पूरा तमाशा देख रही थी। Shiv sena और एनसीपी के कार्यकर्ता वहां लगातार उपद्रव मचा रहे थे, वहां ऑटो वाले और रिक्शा वालों को परेशान किया जा रहा था, उनके साथ लगातार बदसलूकी की गई और इस तरीके से Maharashtra Police मूकदर्शक बनकर खड़ी हुई। तो यही वजह है कि लगातार अब uddhav thackeray सरकार के साथ साथ police भी सवालों के घेरे में है। police इसलिए सवालों के घेरे में है क्योंकि अगर police जिसकी रक्षा की जिम्मेदारी है, जिसकी नागरिकों की सुरक्षा की जिम्मेदारी है, अगर वही बखूबी तरीके से अपनी जिम्मेदारी नहीं समझेगी, अगर वही अपना काम नहीं करेगी, तो आखिर किस तरीके से नागरिकों की सुरक्षा होगी? ये सवाल गोपीचंद की ओर से भी उठाया गया है। उन्होंने बाकायदा इस पूरी घटना को लेकर जो वीडियो सामने आया है वो ट्वीट किया है। वो ट्वीट करते हुए लिखा है कि जिंदगी तो अपने दम पर जी जाती है, दूसरों के कंधों पर तो सिर्फ जनाजे उठाए जाते हैं। ये साफ तौर पर उन्होंने uddhav thackeray सरकार और Sharad Pawar पर निशाना साधा है और उन्हें ये पूरा शक है कि जिस तरीके से उन्होंने ये दावा किया है कि सांगली जिला बैंक चुनाव के दौरान ये घटना हुई, जाहिर तौर पर मुझे रोकने का प्रयास था, मेरे कार्यकर्ताओं को रोकने का ये प्रयास था, जिस तरीके की पूरा साजिश और षड्यंत्र रचा गया। तो महाराष्ट्र में तमाम चुनावों में ये तस्वीरें देखने को मिली है जब महाराष्ट्र में uddhav thackeray सरकार में शामिल ये पार्टियां, एनसीपी हो, Congress हो या फिर Shiv sena हो, तमाम तरीके से BJP को रोकने का प्रयास कर रही है। मुद्दे नहीं है कि किस पर BJP के साथ लड़ाई लड़ी जाए, तो ऐसे में इस तरीके से साजिश और षड्यंत्र रचकर अब प्रयास किए जा रहे हैं। तमाम चुनावों में जो BJP की जीत हुई है, फिर चाहे वो एमएलसी के चुनाव हो, हाल ही में नागपुर की सीट BJP ने जीती और छह सीटों पर कुल के एमएलसी के चुनाव हुए थे, जिसमें से चार सीट BJP ने हासिल की है। तो चुनावों में जीत, इसके अलावा जो नगर निकाय के चुनाव हो रहे हैं, जो तमाम उपचुनाव महाराष्ट्र में हो रहे हैं, उसके जो नतीजे सामने आ रहे हैं उसमें लगातार BJP की जीत हो रही है और माना जा रहा है कि इसी जीत से कहीं ना कहीं एनसीपी और Shiv sena बौखलाई हुई है और यही वजह है कि BJP नेताओं को इस तरीके से टारगेट किया जा रहा है। इससे पहले हमने देखा कि किस तरीके से Nawab Malik पूरी तरीके से महाराष्ट्र में BJP नेताओं पर हमलावर नजर आए। उनकी तरफ से तमाम जो गंभीर आरोप हैं वो BJP नेताओं पर लगाए गए। अगर Nawab Malik खुद वक्फ बोर्ड जमीन घोटाले में फंसे हुए हैं तो BJP के नेताओं पर यह आरोप लगाया गया कि उन्होंने मंदिर की जमीन हड़पी है। तो इस तरीके की जो सियासत करने की कोशिश महाराष्ट्र में हो रही है उसका खामियाजा लगातार uddhav thackeray सरकार को महाराष्ट्र में भुगतना पड़ रहा है और ये भी चुनावों के मद्देनजर हुई घटना है। तो ऐसे में जो ये विधान परिषद के विधायक हैं BJP के Gopichand Padalkar, उनकी ओर से भी यही दावा किया गया है कि महाराष्ट्र में ये सात नवंबर की घटना है जब जिला सेंट्रल बैंक के चुनाव वहां हुए थे। Shiv sena और BJP के दो पैनल थे और जाहिर तौर पर BJP को रोकने के लिए इस तरीके का ये प्रयास किया गया, इस तरीके से कार पर हमला करने का ये पूरा षड्यंत्र रचा गया और कहीं ना कहीं उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि Jayant Patil और Sharad Pawar पर कि उन्हें बदनाम करने की कोशिश भी इस दौरान की गई। पब्लिसिटी स्टंट होने का आरोप भी उनकी तरफ से लगाया गया है। तो पूरी तरीके से आरोप यही है कि चुनावों में BJP को रोकने के लिए ये हत्या की साजिश और षड्यंत्र एनसीपी के नेता और संरक्षक मंत्री जो हैं Jayant Patil, उनकी तरफ से रचा गया है, जिसमें police के जो अधीक्षक हैं वो भी शामिल हैं। और police का काम जो होता है सुरक्षा करना नागरिकों की, उसकी बजाय police जिस तरीके से कार्यकर्ताओं के रूप में, एनसीपी के कार्यकर्ताओं के रूप में काम कर रही है, वो जाहिर तौर पर आ, कहीं ना कहीं आ, निशाना उन पर साधा है कि किस तरीके से police का इस्तेमाल किया जा रहा है, किस तरीके से आ, police जो लोगों की सुरक्षा के लिए है उनका गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। और यही वजह है कि जो बॉडीगार्ड उन्हें दिए गए थे, जो अंगरक्षक उन्हें दिए गए थे, उन्हें भी पूरी तरीके से उन्होंने खारिज कर दिया है कि अब वो कोई सुरक्षा नहीं लेंगे, क्योंकि police पर अब उन्हें भरोसा नहीं है। हो सकता है कि आने वाले वक्त में उनके साथ ये घटना दोबारा घटित हो जाए। उनकी तरफ से ये शक जरूर जाहिर किया गया है, लेकिन जिस तरीके से BJP को रोकने की ये गलत कोशिशें महाराष्ट्र में की जा रही हैं, जाहिर तौर पर इसका खामियाजा uddhav thackeray सरकार को आने वाले वक्त में भुगतना भी पड़ सकता है। फिलहाल आपके इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।